दो अपडेट है mutual fund को लेकर जो कि 30 सितंबर को इस पे बड़ा डिसीजन आ सकता है और इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल्स आ सकते हैं, हो सकता है इसको मार्केट के अंदर में ले आया जाए। सबसे पहली बात है mutual fund लाइट के बारे में। I think मैंने इसके ऊपर बात की है पहले, मुझे याद नहीं है ठीक से। Mutual fund लाइट प्रोग्राम लाना चाहती है सेबी, जिसके अंतर्गत ऐसे mutual fund कंपनीज, मतलब ऐसे एसेट मैनेजमेंट कंपनीज जो कि सिर्फ index fund लॉन्च करना चाहती है, उसके ऊपर जो रेगुलेशन है वो थोड़े कम लगाए जाएंगे। जो भी फाइलिंग वगैरह सब कुछ होती है, जो भी रेस्ट्रिक्शंस वगैरह है, रेगुलेशन है, वो सब नॉर्मल एएमसी से कम लगेंगी। लेकिन वही बात, फिर वो एक्टिवली मैनेज्ड फंड नहीं लॉन्च कर पाएंगे, वो सिर्फ और सिर्फ index fund लॉन्च करेंगे। अब इस चीज को लाया जा रहा है बिजनेस को और ज्यादा प्रमोट करने के लिए, नए पार्टिसिपेंट आ सके मार्केट में, इसके लिए नई मतलब कंपनी आ सके mutual fund की मार्केट में, इसके लिए। अब इससे इन्वेस्टर को क्या फायदा होगा ये समझ लेते हैं। इन्वेस्टर को ये फायदा होगा कि जब कम रेगुलेशंस, कम रिस्ट्रिक्शंस वगैरह होंगे उस एएमसी पे, तो उसके जो एक्सपेंसेस हैं, खर्चे हैं, वो भी कम लगेंगे। तो index fund के लिए भी पहले से अगर देखें तो एवरेजली पॉइंट टू के आसपास index fund का एक्सपेंस रेशियो रहता है, एवरेज बात करते हैं सारी एएमसी में तो। लेकिन जब रेगुलेशंस और रिस्ट्रिक्शंस कम लगेंगे तो जब खर्चे कंपनी की घटेगी तो और कम एक्सपेंस रेशियो लेकर mutual fund कंपनी अपना जो प्रोडक्ट है index fund आपको ऑफर कर पाएगी। तो mutual fund कंपनी के लिए एक रेस्ट्रिक्शन जरूर हो जाता है कि वो सिर्फ index fund लॉन्च कर पाएगी, लेकिन वही है, आजकल तो इंडेक्स ही इतने तरीके के हो चुके हैं कि नए नए डेली index fund लॉन्च होते हैं, तो ये काफी अच्छा मूव है। इससे ऐसे इन्वेस्टर जो सिर्फ इंडेक्स के अंदर ही इन्वेस्ट करना चाहते हैं, index fund के अंदर ही डालना चाहते हैं, उनके लिए काफी अच्छा हो जाएगा और कम खर्च में और कम एक्सपेंस देकर वो अपना पैसा मैनेज करवा पाएंगे। तो ये उनके लिए विन विन सिचुएशन है। दूसरा, नए एसेट क्लास को लेकर डिसीजन हो सकता है, उसके बारे में और बातें जानकारी निकल के सामने आ जाती है। न्यू एसेट क्लास के बारे में हमने कई बारी बात की है कि पीएमएस और mutual fund के बीच का एक एसेट क्लास होगा, जहां पे मिनिमम टिकट साइज जो investment का होगा वो टेन लाख रुपीस का होगा, और जो लोग ज्यादा रिस्क लेके इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए एक ऑप्शन ये जरूर हो जाएगा। ज्यादा रिस्क की बात तो इस एसेट क्लास के लिए हर आर्टिकल में, हर न्यूज में हो रही है, लेकिन ज्यादा रिटर्न्स की बात नहीं कर रहे हैं कि ज्यादा रिस्क लेंगे तो ज्यादा रिटर्न बनेगा, पता नहीं ज्यादा रिटर्न बना के वो दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। क्योंकि अभी अगर हम बात करते हैं, देखो जो mutual fund होता है वो लॉन्ग ओनली पोर्टफोलियो होता है, या फिर स्मॉल कैश जो होता है वो भी लॉन्ग ओनली पोर्टफोलियो होता है। मतलब यहाँ पे थोड़ा बहुत इधर उधर कर सकते हैं, लेकिन मेजोरिटी में जो investment होता है वो होल्डिंग के रूप में होती है और सिर्फ बाइंग की investment होती है। बट ये जो नया एसेट क्लास की बात हो रही है यहाँ पे, इसके अंदर ये सिर्फ लॉन्ग ओनली पोर्टफोलियो नहीं होगा, इसमें स्टॉक्स को शॉर्ट भी किया जाएगा और हर तरीके का जो भी तरीके का investment है उसको करके, चाहे जितना रिस्की से रिस्की हो, यहाँ पे फुल फंड मैनेजर को रिस्क लेने की छूट होगी और वहां पे ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टर को पैसे बना के देने की बात होगी। इसीलिए यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर को जो अभी जस्ट शुरुआत कर रहे हैं उनको दूर रखने के लिए टेन लाख रुपीस का टिकट साइज रखा है कि जो लोग पांच हजार दस हजार की एसआईपी करते हैं वो इससे दूर रहे। इससे उन इन्वेस्टर्स को टारगेट किया जा रहा है जिनके पास दस बीस लाख रुपए का इन्वेस्टेबल अमाउंट है और वो रिस्क लेकर पैसा कमाना चाहते हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है। तो चलिए देखते हैं थर्टी सितंबर को हमें पता चलेगा इन दोनों ही जो टॉपिक्स के बारे में हमने बात की है इसके बारे में आगे और न्यूज कि कब तक ये चीजें हमें मार्केट के अंदर देखने में को मिलती है। ये न्यू एसेट क्लास को लेकर तो मुझे बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं है कि ठीक है, अगर फ्यूचर में इसकी परफॉर्मेंस अच्छी रही तो मैं खुद अपना पैसा भी इन्वेस्ट करूंगा, लेकिन स्टार्टिंग में तो इसके अंदर पैसा इन्वेस्ट करना मुझे सही नहीं लगता। और जो mutual fund लाइट है वो जरूर हेल्पफुल हो सकती है index fund इन्वेस्टर्स के लिए।